हेलो दोस्तों, आज हम लोग पढ़ेंगे assessment and evaluation के बारे में। मतलब असिस्टेंट assessment का मतलब क्या होता है? आकलन। Evaluation मतलब मूल्यांकन। Assessment क्या होता है? Assessment ये होता है आकलन, जिसको हम लोग इसका उद्देश्य क्या है? Assessment का उद्देश्य क्या है? उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य है कि जो जो हम लोग सीखने सीखने के लिए बच्चा सब सीखता है ना, या कोई सीखने के दौरान मतलब सीखने के दौरान, सीखने के दौरान बच्चों की उपलब्धि मतलब सीखने के दौरान बच्चों की उपलब्धि उपलब्धि या सफलता, उपलब्धि या सफलता बोलिए, उपलब्धि या सफलता सफलता की गुणवत्ता की गुण, गुणवत्ता को चेक करते हैं, को परखते हैं या चेक करते, जांच करते हैं, उसी को हम लोग क्या कहते हैं? आकलन। मतलब जो हम लोग कभी बच्चा सब क्या करता है, स्कूल में पढ़ने जाता है, टीचर पढ़ाती हैं तो पढ़ाते ही वक्त जो भी एक, एक ये टॉपिक पढ़ाई, मतलब कोई भी चैप्टर पढ़ाई और उसके बीच ही में पढ़ाई, उसके बीच ही में किसी से क्वेश्चन पूछ लिए, तो वहीं क्या हो गया? आकलन। मतलब चेक करें कि बच्चा कॉन्सेंट्रेट होकर सुन रहा है कि नहीं, समझ रहा है कि नहीं। और और जब चैप्टर एक कंप्लीट होता है उसके बाद टेस्ट भी लिया जाता है, वहीं हो गया आकलन। मतलब बीच जो पढ़ाते ही और जो काम चल रहा है उसके प्रोसेस हो रहा है उसके बीच ही में हम लोग उसके उसकी चेक करते हैं कि वो, वो काम अच्छे से हो रहा है कि नहीं। अगर उसको देखेंगे कहाँ पे गलती है, उसको सुधार सुधारने के सुधारने की कोशिश करेंगे, उसका जो गलत है उसको हम लोग सुधारें। मतलब जो प्रोसेस चल रहा है, जो जो प्रोसेस चल रहा है उसके बीच ही में, मतलब प्रोसेस चल रहा है उसके बीच ही में हम लोग उसकी जांच करेंगे, बीच ही में जांच करने करेंगे, उस उसको परखेंगे कि ये बच्चा क्या कर रहा है, उसको सुधारने की कोशिश, जांच करके सुधारने की कोशिश करेंगे, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? आकलन। मतलब जो अभी प्रोसेस चल रहा है, जी, जो अभी चल रहा है उसी के बीच बीच ही में हम लोग उसको जांच करेंगे। अब मूल्यांकन क्या हो गया? मूल्यांकन मतलब क्या हो गया? जज कर रहे हैं, जजमेंट कर रहे हैं, जजमेंट जजमेंट कर रहे हैं हम लोग, क्या कर रहे हैं? जजमेंट कर रहे हैं। मतलब जो मूल्यांकन का मतलब जजमेंट करना, मतलब जब काम को पूरा हो गया है उसका उद्देश्य क्या है? जब काम पूरा हो गया है उसके बाद मतलब सीख सिखाने, मतलब जो हम लोग सिखा सीखते हैं ना, सिखाने के निश्चित अवधि के बाद, निश्चित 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 अवधि के बाद, निश्चित अवधि के बाद बच्चों की क्या करते हैं?
अवधि अवधि के बाद बच्चों के हम लोग क्या करते हैं, वास्तविक स्तर की जाँच, बच्चों के अवधि के बाद बच्चों के बच्चों के वास्तविक वास्तविक स्तर के जांचते हैं, वास्तविक स्तर को जांचना ही हम लोग क्या कहते हैं, मूल्यांकन कहते हैं। मूल्यांकन मतलब कहने का मतलब जो प्रोसेस हो चुका है उसके बाद हम लोग उसके प्रोसेस हो उसके बाद हम लोग उसको चेक करेंगे कैसा है, उसका विकास हो रहा है, बच्चे का विकास हो गया, मतलब पूरा अंत में मतलब लास्ट में होता है। मूल्यांकन क्या होता है, पूरे क्रिया के लास्ट में, जैसे एग्जाम, ये पूरा एक साल पढ़ाई हो जाने के बाद एग्जाम होता है ना, उसको क्या बोलते हैं, summative assessment, summative assessment होता है ना। वहीं क्या हो गया, मूल्यांकन हो गया कि बच्चा जो पढ़ा है एक साल में उसका क्या स्तर है, क्या कर रहा है, उसका मतलब सौ में से कितना, किसी का अस्सी आता है, किसी का पचास आता है सर, मतलब क्या उसका उसका पूरा ओवरऑल डेवलपमेंट, मतलब क्या हो गया, ओवरऑल डेवलपमेंट हो गया मूल्यांकन, overall development, overall development, development ही हो गया क्या, ओवरऑल डेवलपमेंट हो गया, होलिस्टिक, होलिस्टिक हो गया, होलिस्टिक डेवलपमेंट या विकास बोलिए हिंदी में, होलिस्टिक डेवलपमेंट हो गया। सर्वांगीण मतलब पूरा विकास, स्वा सर्वांगीण विकास, सर्वांगीण विकास तो पूरा ओवरऑल को भी क्या बोलते हैं, सर्वांगीण विकास, या और क्या बोलेंगे इसको, चहुमुखी, मतलब ओवरऑल डेवलपमेंट को चहुमुखी, चहुमुखी विकास। ये सब, ये चार वर्ड क्या हैं, ये इवैल्यूएशन, assessment और मूल्यांकन के तो अंतर्गत आते हैं। क्या ओवरऑल डेवलपमेंट हम लोग देखेंगे, होलिस्टिक विकास देखेंगे, सर्वांगीण विकास देखेंगे, चहुमुखी विकास को ही मूल्यांकन के अंदर, assessment और मूल्यांकन के अंदर आता है। मतलब क्या हो गया, मतलब जो भी प्रोसेस, जैसे हम लोग ये बच्चा लोग क्या बोलता है, मम्मी मम्मी मैगी बना दे, तो बोले जाओ बना, तो बच्चा जाता है बनाता है, जाकर स्टॉप ये गैस ऑन करता है, उसके बाद बनाना चालू करता है। जब वह बनाता है, वो क्रिया कर रहा है, उसके उसके बीच, उसके बाद उसके बीच ही में वो क्या नमक डालेगा, तो मैगी को उसको चख रहा है, मतलब उसके बीच में वो क्या करेगा, देखेगा मैगी मैगी में ये नमक ठीक है कि नहीं, उसके बीच ही में वो अगर वो चख रहा है, प्रोसेस चल रहा है, मतलब मैगी बनने का प्रोसेस चल रहा है, उसके बीच ही में वो क्या कर रहा है, बीच में ही उसको चेक कर रहा है, जाँच कर रहा है कि मैगी में नमक कैसा कैसा बना है, ये प्रोसेस चल ही रहा है, उसके बीच ही में जाँच करने कर रहा है, उसी को हम लोग क्या बोलते हैं, आकलन। और जब वह पूरी तरह से बन गया और वो खान खा रहा है या अपने मम्मी को भी देता है, उसके बाद मूल्यांकन करेगी मम्मी कि हाँ बउआ तो मेरा अच्छा खाना बना, ये मैगी बनाया है, वो एकदम टेस्टी बना है, तो वो क्या हो गया मूल्यांकन। मतलब मैगी बनाने के बाद जब वो खा रहा है, खाने के बाद वो उसके जांच हो रही है, उसके बाद बताया जा रहा है, वहीं क्या हो गया मूल्यांकन हो गया। तो जैसे और इसका और एक एग्जाम्पल जैसे आकलन हो गया, बच्चे को पढ़ाया जाता है उसके बीच ही में हम लोग क्वेश्चन एराइज करने लगते हैं किसी को ही उठाकर, तो ये क्या हो गया आकलन हो गया। अब मूल्यांकन हो गया मतलब जो बीच में ये जब ओवरऑल मतलब पूरा एकदम पढ़ा वढ़ा लिए उसके बाद ये चल रहा है, वो क्या हो गया ये मूल्यांकन हो गया। ये फॉर्म ये आकलन क्या हो गया formative assessment, formative assessment, formative assessment होता है ना, तो वो क्या हो गया ये ये जो छः महीने टेस्ट होता है, ये सब क्या हो गया टेस्ट हुआ, ये सब क्या हो गया बीच में कोई यूनिट टेस्ट हो गया, मंथ मंथली टेस्ट हो गया, ये सब क्या है आकलन में आएगा। और जब लास्ट में पूरा पढ़ाया हुआ है, पूरा एक साल में पढ़ाए हुए कि जब जांच होता है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं मूल्यांकन। तो assessment और मूल्यांकन सीख गए।